नमस्ते विद्यार्थियों, JCERT के डीजी स्कूल में आपका स्वागत है। विद्यार्थियों, सामाजिक विज्ञान विषय के अंतर्गत हम आठवीं कक्षा के इतिहास का अध्ययन कर रहे हैं और हमारे समक्ष आपका पहला अध्याय, जिसका नाम है व्यापार से साम्राज्य तक। तो स्टूडेंट्स, इस चैप्टर में अब हम पढ़ने जा रहे हैं सहायक संधि के बारे में, जिसे हम लोग सब्सिडियरी अलायंस भी कहते हैं या लॉर्ड वेलेजली की सहायक संधि के नाम से भी जानते हैं। तो विद्यार्थियों, आप सभी अपने पाठ्य पुस्तक के पेज नंबर 20 को खोलें और वहाँ पे आप देख सकते हैं कंपनी का फैलता साम्राज्य। एक हेडिंग है बच्चों, कंपनी का फैलता साम्राज्य, पेज नंबर 20 पे। यहाँ पे आप देख सकते हैं कि ईस्ट इंडिया कंपनी ने भारतीय रियासत का अधिग्रहण करने के लिए सीधे सैनिक हमले न करके राजनीतिक, आर्थिक और कूटनीतिक साधनों का सहारा लिया। तो बच्चों, आप इस बात को समझ सकते हैं कि सीधे सीधे किसी राज्य पर, किसी किंगडम पर हमला नहीं करके, किसी राजा के ऊपर हमला नहीं करके उसके साथ यदि राजनीतिक दोस्ती बनाई जाए, यदि उसे आर्थिक रूप से अपने वश में किया जाए या फिर कूटनीतिक तरीके से, डिप्लोमेटिक तरीके से यदि हम साधनों का प्रयोग करके उसे अपने वश में कर लें तो क्या बुरा है। ऐसा सोचना था बच्चों लॉर्ड वेलेजली का। तो ये लॉर्ड वेलेजली कौन हैं और क्या करने के लिए भारत आए थे वो बता देते हैं बच्चों। लॉर्ड वेलेजली जो हैं ये ईस्ट इंडिया कंपनी के गवर्नर जनरल थे, जो कि सत्रह सौ अंठानवे से लेके 1805 तक भारत में रहे। तो इनके समय में जो ये सबसे बड़ी उपलब्धि ये थी कि इन्होंने सहायक संधि के माध्यम से भारत के बहुत सारे राजे महाराजाओं को, बहुत सारे ऐसे देसी रियासत थे जिनके साथ संबंध बनाया और उनके राज्य में अंग्रेजी फौज को खड़ा किया। और जिसने इनकी बात नहीं मानी, जैसे कि मैसूर का शासक हैदर अली और टीपू सुल्तान। हैदर अली तो इनके समय में जीवित नहीं थे, लेकिन टीपू सुल्तान थे और टीपू सुल्तान के साथ तो युद्ध भी हुआ और उस युद्ध में टीपू सुल्तान की मृत्यु भी होती है। तो अभी चलिए बच्चों, हम लोग यहाँ देखते हैं कि सब्सिडियरी अलायंस क्या है या सहायक संधि क्या है। तो सहायक संधि एक ऐसी संधि है जिसमें कि राजाओं को, यानी कि जो देसी रियासत है उनको ब्रिटिश फौज रखनी पड़ती थी। कहने का मतलब कि राजा हम और सैनिक अंग्रेजों के।
तो ये कैसे चलेगा भाई और क्यों चलेगा? तो इसके पीछे जो मामला था बच्चों वो कुछ इस प्रकार था कि अंग्रेज जो हैं देसी रियासतों को, देसी राजाओं को ये वचन देते थे कि हम आपको दो चीज़ों से बचाएंगे, एक तो कि बाहरी खतरा से और दूसरा आंतरिक गड़बड़ी से। बाहरी खतरा क्या होता है बच्चों? एक्सटर्नल डेंजर। यदि मान लीजिए कोई एक राजा है, उस पर कोई दूसरा राजा या पड़ोसी राजा यदि कुदृष्टि रखता हो, खराब दृष्टि रखता हो, उसको हड़प लेना चाहता हो, तो उसको कहते हैं हम लोग बाहरी खतरा। तो बाहरी खतरा से बचाने की बात थी। और दूसरा है आंतरिक गड़बड़ी। तो जैसा हम लोग आगे भी पढ़ेंगे बच्चों, मैसूर में क्या हुआ था कि वोडियार वंश के राजाओं का शासन था और वहाँ पे एक मामूली सैनिक जो है हैदर अली, जो बाद में सेनापति भी बना, उसने क्या किया था, वह उसने वहाँ के राजाओं को हटाकर खुद राजा बन गया था, जिसको हम लोग डिफैक्टो रूलर भी बोलते हैं। तो एक तरह से इंटरनल डिसऑर्डर है, आंतरिक गड़बड़ी है। तो कंपनी ने दो चीज़ें ऐसे और की, पहला कि बाहरी खतरा से आपको बचाएंगे और दूसरा आंतरिक गड़बड़ी आपके यहाँ नहीं होने देंगे। ठीक है बच्चों। तो सहायक संधि जो स्वीकार कर लेता था उसको क्या करना पड़ता था, अपने राज्य में, अपने किले में ब्रिटिश फौज रखनी होती थी। और ब्रिटिश फौज कहने के लिए तो ब्रिटिश फौज थी, लेकिन उसमें हमारे स्थानीय लोग ही होते थे। हमारे स्थानीय किसानों को या स्थानीय जो भी नवयुवक होते थे उन लोगों को बनाया जाता था फौजी, है ना, जो कि ब्रिटिश फौज की वर्दी में होते थे और उसी के अनुकूल वो शिक्षण प्रशिक्षण भी पाते थे, उनकी ट्रेनिंग होती थी अंग्रेजी तरीके से, ठीक है। और वो अंग्रेज़ों की बात मानने के लिए, मतलब उनकी शर्त थी कि वो सैनिक जो हैं वो अंग्रेज़ों की बात मानेंगे, क्योंकि वो ब्रिटिश फौजी कहलाते थे, ठीक है। तो सहायक संधि के तहत फौज का खर्च देसी रियासतों को देना पड़ता था। बच्चों ये तो बहुत मज़ेदार बात हो गई कि हमारे किंगडम में जो फौजी होंगे वो ब्रिटिशर्स होंगे और उनको खाने खिलाने, वेतन, खर्चा, ये सब कौन देगा? ये हम देंगे। और वो बात किसकी मानेंगे? अंग्रेज़ों की मानेंगे। तो है ना मज़ेदार बच्चों। तो ये सहायक संधि भी बड़ा गजब का चीज़ था। हालांकि इसको राजाओं ने माना भी, और यदि सच पूछा जाए तो मैसूर के शासक ने इसको मानने से इनकार किया, कुछ और राजाओं ने भी इसे मानने से इनकार किया था। आपने झांसी की रानी का नाम सुना होगा, है ना, उन्होंने भी सहायक संधि को मानने से इनकार किया था शुरू में। लेकिन चलिए, तो हम लोग आगे बढ़ते हैं और देखते हैं क्या चीज़ है। बच्चों, यहाँ पे आप एक तस्वीर देख सकते हैं, एक मकान है या गेस्ट हाउस की तरह आपको लग रहा है ये जगह, ये असल में रेजिडेंसी है। बच्चों, रेजिडेंसी क्या होती है? रेजिडेंसी के मैं बारे में मैं बताता हूँ कि भारतीय जो शासक होते थे उनको अपने दरबार में एक अंग्रेज ऑफिसर को रखना होता था, जिसको रेजिडेंट कहा जाता था। सतही तौर पर यह व्यवस्था भारतीय शासकों को सुरक्षा प्रदान करती थी, मगर असल में उसकी आज़ादी खत्म हो जाती थी। बच्चों, यहाँ पे जो आप देख रहे हैं ये रहने का स्थान, इसको आप महल तो नहीं कह सकते, महल से थोड़ा छोटा है, लेकिन इसमें रहता कौन था? इसमें ब्रिटिश रेजिडेंट रहता था। ये जो आपको फ़ोटो दिखाई जा रही है बच्चों, ये लखनऊ के नवाब के महल के ठीक पास ही बना हुआ है, जो कि ब्रिटिश रेजिडेंट है। इसमें ब्रिटिश रेजिडेंट रहता था और लखनऊ की के राजा की प्रत्येक कार्रवाई को देखता था, समझता था और रिपोर्ट करता था। तो बच्चों, आप क्या समझते हैं? क्या आपको लगता है कि आप एक राजा हैं और आपके ठीक महल के ठीक सामने एक रेजिडेंट का भी आवास है और वो आपकी प्रत्येक गतिविधि को देख रहा हो और वो ब्रिटिश ईस्ट इंडिया कंपनी के गवर्नर को रिपोर्ट भी कर रहा हो, एक एक बात की जानकारी दे रहा हो, आपको अच्छा लगेगा? अब अच्छा लगे या नहीं लगे, बहुत सारे राजाओं ने इस सहायक संधि को माना, है ना, और अपनी स्वतंत्र सेना रखने पे तो चूँकि मनाही हो गई थी, तो जो सेना थी वो अंग्रेज़ों की थी और इस प्रकार से भारतीय राज्य अंदर से कमज़ोर हो गए। समझे बच्चों? तो जो रियासतें सहायक संधि यानी कि सब्सिडियरी अलायंस को स्वीकार कर लेती थी, वे अपनी इच्छा से फिर किसी अन्य के साथ ईस्ट इंडिया कंपनी की सहमति के बिना कोई संधि नहीं कर सकती थी। कहने का मतलब कि यदि आपने हमसे एक बार दोस्ती कर ली तो आप दूसरा किसी के साथ दोस्ती नहीं कर सकते हैं, और यदि करेंगे तो हमारी सहमति के बाद करेंगे। ठीक है बच्चों? तो यदि कोई देशी रियासत, ऐसा भी शर्त था कि सहायक संधि की शर्तों के अनुसार अंग्रेजों को रकम नहीं दे पाता था, तो ऐसी स्थिति में उसे अपने राज्य की ज़मीन भी देनी पड़ती थी। तो एक तरह से ये स्थिति बहुत ही भयावह है किसी भी राजा के लिए। ठीक है, अब हम ये देखना चाहते हैं कि क्या लॉर्ड वेलेजली की सहायक संधि को विभिन्न राजाओं ने माना? तो हाँ, माना। सबसे पहले तो हैदराबाद के निज़ाम ने सत्रह सौ अंठानवे में ही मान लिया। तो जैसा कि हम लोगों ने देखा स्टूडेंट्स कि सत्रह सौ अंठानवे में ही तो लॉर्ड वेलेजली भारत आए थे। आपको मैंने पहले बता दिया कि सत्रह सौ अंठानवे में देखिए यहाँ पे है सत्रह सौ अंठानवे से अठारह सौ पाँच।
तो जिस साल लॉर्ड वेलेजली भारत आए, उनकी पहली उपलब्धि थी कि हैदराबाद के निज़ाम के साथ उन्होंने सहायक संधि कर ली। इसके बाद बच्चों मैसूर, मैसूर का नंबर तो बहुत बाद में आया है। मैसूर और अंग्रेज़ों के साथ चार चार युद्ध हुए हैं, उसको मैं एक अलग वीडियो के माध्यम से बताऊंगा। लेकिन जब तक हैदर अली और टीपू सुल्तान जीवित रहते हैं, अंग्रेज़ों की किसी भी शर्त को नहीं मानते हैं। उनका थोड़ा झुकाव फ्रांसीसियों के साथ भी था और वे अंग्रेज़ों को बिल्कुल पसंद नहीं करते थे, है ना। लेकिन जब टीपू सुल्तान की मृत्यु हो जाती है और वोडेयार वंश के राजाओं को फिर से वहाँ स्थापित कर दिया जाता है, तो मैसूर में सत्रह सौ निन्यानवे में सहायक संधि लागू कर दी जाती है। इसी तरह से दक्षिण भारत का राज्य है बच्चों तंजौर, वहाँ भी सत्रह सौ निन्यानवे में। अवध अठारह सौ, अवध का मतलब समझ रहे हैं बच्चों, आज का लखनऊ क्षेत्र है ना, वहाँ पे अठारह सौ एक में। और इसी तरह से मराठाओं के बहुत सारे कन्फेडरेशन थे, जिसमें कि एक गायकवाड़ का था, एक सिंधिया का था, एक पेशवा का था। यानी कि आप पूना का नाम ले सकते हैं और नागपुर का नाम ले सकते हैं और आप ले, नाम ले सकते हैं ग्वालियर का, है ना। तो एक 1803 में, दूसरा 1803 में और तीसरा 1802 में। तो इस प्रकार से बच्चों लॉर्ड वेलेजली की जो सहायक संधि है, इसको मैंने आपको बताने का प्रयास किया। निश्चय ही आप इसको अच्छी तरह से समझ पाए होंगे और यदि इस पर यदि प्रश्न आते हैं तो निश्चय ही इसका जवाब आप लिख पाएंगे। इतना बच्चों याद रखिएगा कि जो राज्य या जो देशी रियासत सहायक संधि की शर्तों को मान लेता था, वो अपनी स्वतंत्र सेना नहीं रख सकता था, ठीक है। और कंपनी अपनी सेना रखती और उस पर सेना का जो रखरखाव है वो हमारे देश के यानी कि भारतीय शासक को उठाना पड़ता था। बहुत साधारण सी बात है बच्चों, आप इसको समझ गए होंगे। और यदि कोई शासक रकम को नहीं दे पाता था तो उसको जुर्माना भी देना पड़ता था या फिर उसको अपनी कुछ भूमि देनी पड़ती थी जिस पर कि अंग्रेज़ों का पूर्ण कब्जा हो जाता था। तो ठीक है बच्चों, सहायक संधि को आप बेहतर तरीके से समझ पाए होंगे। आप टेक्स्ट बुक के साथ जुड़े रहें और आगे ठीक इसके बाद मैं एक वीडियो आपको आपके समक्ष प्रस्तुत करने जा रहा हूं बच्चों, जिसमें कि मैं आपको टीपू सुल्तान, हैदर अली और मैसूर के बारे में बताने का प्रयास करूंगा। ठीक है बच्चों, जय हिंद बच्चों।